नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, diabetes आज के दौर की सबसे बड़ी समस्याओं में से एक है। भारत में बहुत से लोग इस समस्या का सामना कर रहे हैं। अभी तक ये बीमारी सिर्फ बड़ों में पाई जा रही थी, लेकिन अब इस बीमारी ने बच्चों को भी अपना शिकार बनाना चालू कर दिया है। इसके पीछे कई कारण हैं, लेकिन जो कारण प्रमुखता से सामने आया है वो है खराब लाइफस्टाइल। बच्चों के खान-पान की आदतें बच्चों में diabetes का कारण बनी हैं। अध्ययनकर्ताओं ने बताया, हाल के कुछ वर्षों में बच्चों में भी diabetes का जोखिम बढ़ते हुए देखा जा रहा है। बच्चों में मुख्य रूप से टाइप वन diabetes का खतरा होता है, पर कुछ बच्चों को टाइप टू का भी शिकार पाया जा रहा है। कम उम्र में मधुमेह की समस्या कई प्रकार की जटिलताओं को बढ़ाने के साथ क्वालिटी ऑफ लाइफ को भी प्रभावित करने वाली हो सकती है। बच्चों में diabetes का जल्द पता लगाने के लिए इन लक्षणों पर ध्यान दें, जैसे कि बार-बार पेशाब आना, मूत्राशय में संक्रमण होना, संक्रमण घाव का धीमा उपचार, थकान के साथ धुंधली आंखें, अधिक प्यास लगना, ब्लड में ग्लूकोज का हाई लेवल, हाथ पैरों में झनझनाहट, मिचली और उल्टी आना। बच्चों को diabetes की बीमारी से दूर रखने के लिए बच्चों को स्वस्थ भोजन का महत्व सिखाना, जंक फूड से परहेज करना, स्वस्थ स्कैनिंग में शामिल होना, खाने के दौरान स्क्रीन से परहेज करना, अधिक पानी पीना, अधिक फल और अधिक सब्जियों का सेवन करना, धीरे-धीरे खाना खाना, भरे पेट के साथ भोजन की खरीदारी करना, परिवार के साथ भोजन करना, अपने बच्चों को प्रत्येक दिन कम से कम 60 मिनट के लिए किसी फिजिकल एक्टिविटी में शामिल करें। जितना हो सके उसे किसी फिजिकल एक्टिविटी में शामिल करें ताकि उसकी बॉडी एक्टिव रहे और बच्चा diabetes की बीमारी से बचा रहे। बच्चों की मेंटल हेल्थ पर ध्यान दें ताकि वे पढ़ाई में मन लगा सके और लोगों के साथ कनेक्ट कर सके। माता-पिता को समय-समय पर अपने बच्चों की diabetes की जांच करा लेनी चाहिए। बच्चों को अच्छी डाइट दें, उसके ब्लड शुगर के लेवल की समय-समय पर जांच करते रहें। कुछ दिक्कत होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Aviral Times.